हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज का ये वीडियो मैं कहावत से शुरू करता हूँ। एक कहावत है कि बिन मांगे मोती मिले और मांगे मिले ना भीख। बिन मांगे मोती मिले मतलब सरेंडर। सरेंडर किसके सामने? यूनिवर्स के सामने। और मांगना किससे नहीं है? लोगों से। आप समझे? जो भी मांगना है वो किससे मांगना है? वो यूनिवर्स से मांगना है। मुझे केवल मुझे केवल एक कॉपी में लिखना है कि मुझे ये चाहिए या ये चीज़ मेरे पास आ चुकी है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। बोले सर आया तो ही नहीं। बस वही तो बात है, पहले से लिख लो कि मेरी जॉब लग गई है और इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी कल की आपको बात बताता हूँ कि आ, कल अचानक से जैसे मेरे क्लास पे एक गुड़िया पढ़ती थी तो वो बैंक की तैयारी कर रही थी, तो कुछ समय पहले उसका एक बैंक में सिलेक्शन हुआ, ठीक है। अब सिलेक्शन हुआ तो उस समय जब सिलेक्शन नहीं हुआ था तो उसके पहले वो बहुत परेशान थी। मेरे पास फ़ोन भी आया, सर मैं क्या करूँ, मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा है, मेरे तो पढ़ने की इच्छा नहीं हो रही। तो मैंने उसको बोला, मैंने कहा चिंता मत कर, पढ़, ठीक है, और ये मन में ये विचार कर कि मेरा सिलेक्शन ज़रूर होगा तो हो जाएगा, ठीक है। कोशिश करी और सिलेक्शन हो गया। अभी कल परसों उसके घर अचानक से जाना हुआ, पता नहीं कैसे योग बने, मैं कभी ऐसे जाना होता नहीं है, बट कल अचानक से गया, हम बैठे, चाय वाय भी पी और ऐसे बात में बात निकली। बोले सर आ, मेरा जैसे मैंने अभी I B P S P O का दिया है, बट वो मेरा जैसे ये एग्ज़ाम तो निकल जाता है पर इंटरव्यू में कहीं ना कहीं, मैं कहा ये बात मेरे को बोली अब यहीं पे ख़त्म, और अब अपने को ये बोलना है कि मेरा इंटरव्यू भी हो जाता है, क्योंकि शब्द शब्दों में शक्ति होती है। अभी ये बात है परसों की, दो दिन दो तीन दिन हुए, मैं और काव्या दोनों जा रहे थे। कल होगा तो मैं उस गुड़िया का इंटरव्यू भी करवाऊंगा। तो मैंने बोला, मैंने कहा ये बात जो बोल रहे हैं ना अपन कि मेरा ऐसा तो हो जाता है पर ऐसा नहीं होता, मैंने कहा इसको यहीं स्टॉप कर दो और ये सोचो कि निकल जाएगा और हो जाएगा। और आज सुबह ही उसका मैसेज आया कि सर मेरा जो है पीओ में सिलेक्शन हो गया। आप किससे मांग रहे हैं आप और क्या बोल रहे हैं, आपके विचार क्या हैं, आप क्या लिख रहे हैं? मतलब जो लोग बोलते हैं कि सर लिखने से हो जाता है क्या, जब हम लिखते हैं तो वो यूनिवर्स तक जाता है। जो भेजी थी दुआ वो जाके आसमां से यूं टकरा गई कि आ गई लौट के सदा, है ना। मतलब कि जो भेजी थी दुआ, भेजी कैसे, दुआ कैसे भेजते हैं भैया, लिख दिया कागज़ पे कि मेरे पास एक बहुत अच्छी कार है, इसके लिए यूनिवर्स का बहुत बहुत धन्यवाद। ये तरीका होता है, ऐसे होता है सरेंडर कि अब जो बस मुझे लिखना है, मुझे किसी से कोई उम्मीद नहीं है, किसी भी व्यक्ति से।
क्या लोगे लोगों से, क्या लोगे? लोगों के पास क्या है आपको देंगे? क्या होगा लोगों के पास? पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, एक लाख, पाँच लाख, दस लाख, बीस लाख, इतने ही होंगे लोगों के पास, और है ना, इससे ज़्यादा तो होंगे नहीं। और लोगों से ले भी लोगे तो भी आप कभी भी पेट नहीं भराएगा, ध्यान रखना, मांग बढ़ती जाएगी और दुख और बढ़ता जाएगा। जो मांगना है वो यूनिवर्स से मांगो। और यूनिवर्स से कैसे मांगते हैं? आराम से शांति से बैठें और अपने मन में वो चीज़ें विचार करें जो आप चाहते हैं, और हमेशा ग्रेटिट्यूड करो कि जो भी आपको मिला, थैंक यू यूनिवर्स, अच्छे मन के साथ। मैं आपको बताऊं, जैसे कई बार ऐसा होता है ना कि जैसे कई जगह ऐसा सुनने में आता है कि दहेज के लिए परेशान किया जाता है, या उन लोगों की नज़र केवल एक ही चीज़ पे होती है कि जैसे ये घर आई, बहू आई, क्या लाई, इसके वहाँ से क्या आया। जैसे एक वो खुश मन से दिया जाता है कि ये मेरी बेटी की वहाँ शादी हो रही है तो मेरी तरफ से ये ये अलग बात होती है। लेकिन एक वो जो परेशान कर कर के सामने वाले के पास नहीं है पैसा, फिर भी कैसे भी करके उसको बहू को कुछ भी ताने मारना या कुछ कहना और मंगाना। अब मान लो वहाँ से पैसा आ भी गया, दस लाख रुपए इस तरीके से आ गए जो आपने बहुत परेशान किया, इधर रो रोना धोना चल रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली मन में तो आता है। अगर वो दस लाख रुपए आ गया तो ये समझ लो कि ऐसे कुछ योग बनेंगे कि वो दस लाख के बीस या तीस लाख रुपए आपको कहीं ना कहीं फिर लगाने हैं। तो ये प्रकृति का नियम है। आप ये कभी मत सोचना कि हमको मिल गया यहाँ से। ये जो आप कोशिश कर रहे हैं ना इस तरह की, ये दुख को बढ़ावा दे रही है। इससे इतना दुख आएगा किसी न किसी तरीके से, कुछ ना कुछ आप समझ ही नहीं पाओगे कि ये हो क्या रहा है। ये प्रकृति का नियम है, लिख के रख लेना इसको। मेरी जब शादी हुई थी ना, तो मैंने और मेरे पिताजी से मैंने बात करी, मैंने कहा पापा अपने को है ना कुछ लेना नहीं है, मतलब जैसे वो एक होता है ना कि ये मांगना या अपने को कुछ नहीं लेना है, वो जैसे उनकी इच्छा से एक होता है ना वो कि फ्रिज वगैरह या पलंग वगैरह, ऐसे नॉर्मल नियम रीति रिवाज होते हैं, वो अलग चीज़ हो गई। लेकिन अपने को वो पैसे में ऐसा कुछ नहीं करना है। ठीक है, हमारी बात हुई और हमने ऐसा, वास्तव में जब मेरी जैसे शादी हुई तो मेरी वाइफ आई, तो उसके बाद से वास्तव में मेरा जीवन मतलब ये समझ लो कि मैं पहले दो पाँच हज़ार रुपये कमाता था, और जब वो आई ना तो उसके बाद से अचानक से मेरे पता नहीं कहाँ से स्टूडेंट बढ़े, जबकि मैं पाँच साल से कर रहा था, तो वही पाँच सात हज़ार, पाँच सात हज़ार, अचानक से संख्या में वृद्धि हुई और देखते देखते मैं पचास हज़ार तक पहुँच गया, है ना। यहीं पे अगर मैं हम ये विचार करते कि अपने को इनसे इतने लाख लेने हैं, दो लाख लेने, पाँच लाख लेने हैं, तो मुझे लगता है कि वहीं तक सिमट जाती गाड़ी, है ना। क्योंकि देखो एक नियम है यूनिवर्स का कि नीति राज करती है। राज कौन करता है? राज वो लोग नहीं करते हैं जो इधर से लिया उधर से लिया, इधर से मांगा उधर से मांगा। नज़र होनी चाहिए उधर कि देने वाला वहाँ बैठा है, उससे मांगू, क्योंकि यूनिवर्स के पास अबंडेंस है, खूब है। आप मतलब ले ले के थक जाओगे, वो दे दे के नहीं थकेगा।
क्योंकि उसकी जानकारी में है कि ये साथ में लेके तो जाएगा नहीं ऊपर, भाई जब तक यहाँ है इंसान तब तक उसका उपभोग कर लेगा, बाकी है तो यहीं की चीज़। यूनिवर्स के पास देने का बहुत सारा है, लेकिन उसके लिए आपका मन साफ होना चाहिए और आपको सरेंडर करना है। सरेंडर मतलब लोगों से नहीं मांगना है, इससे ये ले लूँ, यहाँ से ये झपट लिया, थोड़ा इससे ले लिया, उस, क्योंकि उसमें आप क्या, उसमें आपके साथ ऐसा होगा कि आप वही चीज़ लेने में रह जाओगे और वो चीज़ फिर दुख पैदा करेगी। किसी न किसी कारण से कुछ ना कुछ होगा, कहीं इधर पैसा लग गया, उधर पैसा लग गया, बीमार हो गए उसमें पैसा लग गया, पैसा लगता ही जा रहा है। ये बातें बहुत सारे लोगों की जानकारी में है, लेकिन ये मन ऐसा है ना कि उस समय अरे कुछ नहीं होता ऐसा, देखेंगे जब होगा तब देखेंगे। और जब होता है, हे भगवान तूने क्या किया हमारे साथ। भगवान क्यों करेगा? भगवान कभी भी किसी भी मामले में आपके इंटरफेयर नहीं करता है। बस भगवान ने एक स्कैनर लगा रखा है। भगवान आपको क्या लगता है ऐसे ऊपर बैठे होंगे, हाँ क्या क्या करें इसके, क्यों इसके, इसको बीमार कर दे क्या, तो वह देख लो आपके हिसाब से, बोले वह चलो कर दो। कितनी जनसंख्या है, कितने जीव हैं, तो आपको लगता है एक एक का ध्यान रख रहे होंगे, क्योंकि इधर इसका ध्यान रखेंगे तो उधर उसका कुछ हो जाएगा। तो वहाँ पे एक स्कैनर लगा हुआ है ऊपर, हर आपका हर एक कर्म स्कैन हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग आपको चीज़ मिल रही है। तो इसलिए आपको क्या करना है, आपको बिल्कुल सरेंडर करना है कि मैं नियम पे चलूँगा, नीति पे चलूँगा, और जो फ्लो चल रहा है उसमें चलते रहो। कुछ कोशिश करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कभी भी। मतलब जैसे होता है ना इस तरीके से इधर से ये कर लूँ, उधर से वो कर लूँ, कुछ दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। आपको बस इतना रहता है कि मुझे पूरा विश्वास है यूनिवर्स के ऊपर कि मेरे साथ सारी चीज़ें अच्छी होगी और मेरे जीवन में जो मैं चाह रहा हूँ वो सब आएगा। तो सरेंडर का मतलब आप समझे, सरेंडर मतलब आपको केवल विश्वास करना है और कॉपी में लिखना है और विजुअलाइज करना है और अच्छे मन से। और अगर ऐसी कोई चीज़ होती है, जैसे इस प्रकार का अगर आपको दिखता है कि कहीं से ऐसा कि ये ले लो, नहीं, ये गलत काम नहीं करना। आपने अगर ये चीज़ें करना बंद कर दी तो ऑटोमेटिक आपकी चीज़ें सही होने लगेगी और आपके पास में पैसा आने लगेगा। तो पैसा अगर मांगना है तो किससे मांगना है अपने को? यूनिवर्स से। मैंने आपको थोड़े कुछ समय पहले एक चीज़ बताई थी कि मेरे पास में जैसे पर्स होता है, मेरे, मेरा पर्स वो खुला है, क्यों? क्योंकि उसको मैं नहीं भर रहा हूँ, उसको यूनिवर्स भर रहा है। तो उसमें से जो चाहे पैसे निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है घर में, है ना। अगर मेरे दिमाग में आता हो कि मैं क्यों रखूँ इसमें पैसे, तो यूनिवर्स बोलता वाह भाई तू ही कर ले, भाई मैं क्यों रखूँ इसमें पैसे। तो मैं आया तो यूनिवर्स बोलेगा हाँ वाह तू कर ले। तो आपको मैं को सरेंडर करना पड़ेगा कि मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मेरे जीवन में जो भी हो रहा है सब यूनिवर्स कर रहा है। तो इस तरीके से आपको अपने आप को सरेंडर करना पड़ेगा कि मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ। मेरे पास पैसा आया तो इसका ग्रेटिट्यूड दे दो कि ये मेरे घर वालों के भाग्य से मेरे पास आ रहा है। देखो केवल करना होना कुछ नहीं, बोलना नहीं है किसी को, अपने मन को कि आज मान लो मेरे, मैंने इस महीने 1 लाख रुपए कमाए, तो ये 1 लाख रुपए जो है ये मेरे घर में जो 5 सदस्य हैं इनके भाग्य का भगवान ने मुझ तक पहुँचाया है, बहुत बहुत धन्यवाद। ग्रेटिट्यूड करना है।
ठीक है। कभी भी आपके अंदर जिस दिन आ जाएगा कि मैं ये कर लूँ, तो यूनिवर्स बोल देगा वह तू ही कर ले भाई। और मैं में हम इतने परेशान हो जाएंगे कि हमको समझ नहीं आएगा क्या करूँ, कैसे होगा। कभी मान लो आपके पास कुछ पैसे आ गए थोड़े बहुत, मैंने कमाए, मैं क्यों दूँ इसको, देने का भाव रखो। जितना आप देने का भाव रखोगे उतना आपके पास आएगा, और जितना आप छीनने का भाव रखोगे, लेने का भाव रखोगे, उतना आपके पास में मतलब होगा, वो भी जाता जाएगा किसी न किसी तरीके से। और ये मैं आपको बताऊं कि मैंने देखा हुआ है, मतलब एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ऐसा मैं समझना ही कहीं किताब में पढ़ लिया और आपको बता दिया, बिल्कुल नहीं। और मैं जैसे ये मेरी मम्मी भी इस प्रकार की बातें बताती है कि बेटा देख ऐसा है कि अपने भले है ना एक रोटी कम खा लेना, मतलब जैसे रात को अपन खाना खाने बैठते हैं तो मान लो अपन 3 रोटी खा रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो एक रोटी कम खा लेना, 2 रोटी खा लेना, पर किसी का अपने को बुरा नहीं करना, किसी के हाय नहीं लेना, या अनीति पे नहीं चलना, नीति पे, जो भी है नीति का नियम का, बात समझ रहे हैं आप। और ये चीज़ें, ये यूँ समझ लो कि नियम है यूनिवर्स का। आप और आप एक और बात बताऊँ, आप जान भी रहे हैं, आपके मन में है ये बात कि हाँ बात सही कह रहे हैं, आप मेरी बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हाँ बात तो सही है। हाँ वो अलग बात है कि जो अभी नए बच्चे होंगे, जैसे जो 18-20 साल के, 22 साल के, वो अलग उनके दिमाग में किच्चे नहीं होता है, फालतू बात है। <laughs> वो जब अभी उम्र में आएंगे ना, अभी 30-35, हाँ उम्र में आएंगे और अगर अच्छे काम कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर वो मेरी बात को झुटला के कि अरे कुछ नहीं होता और कुछ गलत तरीके से कुछ भी करेंगे और फिर उनको अपने आप, देखो ये प्रकृति अपने आप एहसास कराती है। अगर किसी व्यक्ति ने कुछ बुरे कर्म किए हैं, उसके साथ अगर कुछ बुरा हो रहा है तो उसको एहसास भी हो जाता है अंदर ही अंदर। हाँ वो बता नहीं पाता है, वो अलग बात है, पर उसको अंदर अंदर एहसास होता है कि यार मैंने ऐसा किया था। इसलिए अपने आप को सरेंडर कर दो। सरेंडर कैसे? कि मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए, किसी से कोई उम्मीद नहीं है, मुझे जो उम्मीद है वो केवल यूनिवर्स से है। और बस अपनी कॉपी में लिखो, जिसको हम स्क्रिप्टिंग बोलते हैं। आप बोलो अपने आप को कि मुझे ये मिला है, इसके लिए थैंक यू, इसको ग्रेटिट्यूड बोलते हैं। और आप मन ही मन ऐसे विचार करो कि मुझे मेरे जीवन में मुझे एक अच्छी सी गाड़ी चाहिए, यूनिवर्स आपको ला के देगा, कोई लोग आपको ला के नहीं देंगे। लोगों से अगर आप ले भी लोगे तो परेशान होते रहोगे। आपको मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? ये बिल्कुल नियम है, फैक्ट है, मैं तो इन नियमों पे चलता हूँ, देखो हाँ है ना, क्योंकि जब पता है और फिर भी नहीं चल रहे हैं तो, तो हमको नुकसान ही होगा। पता है तो चलना चाहिए अपने को। ये कि मुझे सबको खुश रखना है, ठीक है, मुझे किसी से मतलब ये है कि अपने आप को देखो कि एक तो मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ, जैसे ये वीडियो मैं नहीं बना रहा हूँ, आप ये मत समझना कि ये वीडियो आपने कितना बढ़िया वीडियो बनाया सर, ये वीडियो मैं नहीं बना रहा हूँ, ये यूनिवर्स से प्रेरणा मिली है मुझे, भगवान से प्रेरणा मिली है कि ये बात बताओ इन लोगों को, तो वो प्रेरणा मिली है और ये बात मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसा भी नहीं है कि मैंने पहले इसको लिखा कि मुझे क्या पढ़ना है क्या है, क्योंकि ऐसा होता तो मैं इधर पढ़ पढ़ के बताता, हाँ देखो ऐसा होता है, हाँ देखो ऐसा होता है। मैं तो जो बोल रहा हूँ ये उधर से प्रेरणा मिलती जा रही है, मैं आपको बोलता हूँ, मतलब ये भी मैं नहीं कर रहा हूँ, तो मैं इससे मुक्त हो गया।
अदरवाइज़ क्या होगा कि मैं ये सोचता हूँ कि देखो मैंने कितनी बढ़िया बात बताई, फिर आप नीचे कमेंट लिखते हो सर यू आर ग्रेट, तो उसको और मैं आई एम नॉट ग्रेट, ये मैं एक निमित्त हूँ, मुझे केवल एक निमित्त बनाया गया है, ऊपर वाले की सृष्टि है और उसमें आपसे कुछ काम लिया जा रहा है, तो आपको निमित्त बनाया गया है। तो जब आप मैं भाव से मुक्त हो जाएंगे तो आपके पास आने लगेगा। और जब आपके दिमाग में रहेगा मैं, मैंने इनको पाल पोस के बड़ा किया, ऐसा होता है ना कई बार, मैंने इनको ये खा, मैं इनको खिला रहा हूँ नहीं तो इनका क्या होता आज। <laughs> ऐसा होता है बहुत सारे लोग बोले कि मैं हूँ इस वजह से तुम जी रहे हो, मैं कमा के ला रहा हूँ घर में इस वजह से तुम जी रहे हो, तो आज तुम्हारा क्या होता। भैया आप खुद का भी नहीं कर रहे हो, है ना। मतलब ऐसा नहीं है कि हम किसी का करते, कोई इस संसार में जो भी व्यक्ति आता है तो उसकी जिम्मेदारी पहले ही भगवान लेते हैं, तभी भेजते हैं उसको। हम तो केवल एक निमित्त होते हैं। जो जैसे हमारे बच्चे होते हैं ना, तो, अ, पुराने लोग क्या कहते थे, बोले ये, ये लड़का आपके, अरे बोले ये तो भगवान का है, पहले ऐसे बोलते थे। आजकल अलग हो गया, हाँ ये मेरा, मेरा बच्चा है, पहले ऐसा बोलते थे। जैसे मेरी मम्मी तो आज भी बोलती है कि ये, ये, ये लड़का आपके, बोले ये तो भगवान का साहब, तो भगवान का मतलब समझ जाता है कि हाँ आपके, है ना। नहीं अगर ब-, नहीं यूँ नहीं बोलते तो कि ये इन-, उनके बच्चा है। तो इसलिए पुराने लोग ग्रेटिट्यूड में समझते थे, पुराने लोग मैं में नहीं लेते थे कभी। आजकल क्या हो गया, मैं कर रहा हूँ, ये मैंने किया, तुम्हारी क्या है ये, तुमको क्या आता है, ऐसे करते ना। मैं से मुक्त हो जाओ, सरेंडर कर दो अपने आप को और यूनिवर्स पे विश्वास करो। लोगों से कुछ, कोई भी एक्सपेक्टेशन मत रखो, फिर देखो आपके जीवन में आना शुरू हो जाए। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना, और जो नए लोग हैं सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। क्योंकि जब आप सब्सक्राइब करते हैं ना तो मुझे हैप्पी, हैप्पीनेस आती है मेरे अंदर, है ना, फीलिंग नाइस। तो फिर मैं आपको वाइब्रेशन भेजता हूँ, पॉजिटिव वाइब्रेशन, ठीक है। सब्सक्राइब कर देना, है। हाँ, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो देखते हैं वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो जब देंगे तो आएगा ना अपने पास, तो गिव एंड टेक, ठीक है। चलो, thank you everyone, thank you so much. इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मैं आपको आईडी बता देता हूँ, ये इंस्टाग्राम की आईडी है at the rate Shyam Mujavadiya. और इसके अलावा जो 21 डेज़ का जो कोर्स चल रहा है वो Layer 3 Education के ऐप पर चल रहा है, आप बिल्कुल वो ज्वाइन करें। law of attraction का कोर्स है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं, ठीक है। सो वीडियो कैसा लगा ये आज, आज का मुझे ज़रूर बताइएगा। और कल मैं आपको वो इंटरव्यू लेके आऊँगा उस गुड़िया का कि पॉजिटिव सोचने से उसकी लाइफ में कितना चेंज हुआ, कैसे आज वो पीओ बन गई, प्रोबेशनरी ऑफिसर इन बैंक, और ये केवल किस चीज़ से हुआ, विचारों, पॉजिटिव विचार की वजह से। पढ़ने के साथ साथ पॉजिटिव विचार, पढ़ना तो है ही है, पर बहुत सारे लोग पढ़ते हैं पर विचार नेगेटिव होते हैं, इसलिए दिक्कत आती है। Okay everyone, thank you, thank you so much, bye bye, take care.